रितिक की रात हाली में रोशन नहीं बलकी और काली हो गई वहां यू कि रितिक फिल्म सिटी से शूट कंप्लीट करने के बाद अपने घर की और लोट रहे थे तब ही अचानक उनकी कार का टायर पंक्चर हो गया तब रात को तकरीबन तीन बज़ रहे थे रितिक के बॉडिगार्ड ने मेकैनिक की तलाश भी की लेकिन वो खाली हाथ लोटा मरता क्या ना करता तब ही रितिक ने घर आटो रिक्षा से जाने का फैसला किया वैसे चंद मिनिट में ही रिक्षा मिल गई लेकिन रिक्षा ड्राइवर रितिक को पैचान नहीं पाया उसने रितिक को कॉमन मैन की तरह ही ट्रीट किया दस साल बाद रिक्षा में बैठने के बाद रितिक को अपने कॉलिज डेज भी याद आ गए लगता है सिंगल का टैग लगने के बाद अब रितिक बैचलर बनके रिफरेश होना चाते हैं